Hello and welcome you all, मैं हूँ धननजय Justin Trudeau की political career almost सही चल रही थी तो इसी बीच इनके दिमाग में ख्याल आता है कि कुछ तुफानी किया जाए और इसी तुफानी करने के process में ये भारत को चुनते हैं जहाँ पे बहुत ही systematic तरीके से anti-India, Canada-based खालिस्तान groups को support करना हो गया हो या भारत के internal politics के बारे में comment करना हो गया हो बस Justin Trudeau से यहीं पे गलती हो जाती है अगर हम present situation के बारे में बात करें तो Canada में Justin Trudeau का हाल इतना बुरा हो गया है कि कम से कम 30 members of parliament इनके खिलाफ openly protest कर रहे है और साथ में इनको ultimatum भी दिया गया है जहां पे कहा गया है कि आप October 28 तारीक तक अपने position को छोड़ दे यानि कि resign कर दें चाहे politician भारत के हो या दुनिया के किसी भी और हिस्से के जो सबसे बुरा phase उनको देखने को मिलता है अपने political career में वो शायद तब होता है जब उनके ही सामने से उनका power उनके हाथ से निकले तो बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि Justin Trudeau का जो आज का situation हो रखा है वो कुछ ऐसा ही हो रखा है साल 2025 के October के महीने में Canada में election होने वाले हैं और ये सारे जो resignation की बाते हो रही है ये सिर्फ और सिर्फ election का एक preparation है अगर किसी को भी ये लगता है कि जो Justin Trudeau के opposition party है यानि कि conservative वो बहुत अच्छे हैं तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है चाहे politician भारत के रहे या political parties भारत के रहे इन सभी का जो एक basic DNA है वो same है कि वो किसी भी तरीके से अपने आपको वो सत्ता में बना के रखना चाहते हैं क्यूंकि Justin Trudeau कैनेडा के प्राइम मिनिस्टर है और ये काफी लंबे दिनों से कैनेडा को सम्हाल रहे और इन ही के time period में जो inflation है वो काफी बढ़ा है जो normal commodities के cost है वो भी काफी बढ़ा है और बहुत हद तक इनका जो mismanagement या policy failure है वो भी काफी बढ़ा है इनके tenure में तो कहने का मतलब है कि इनका situation आज के date में इतना बुरा हो रखा है कि इनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करें और कैसे करें और वहीं पे अगर हम बात करें इनके opposition party का यानि की conservative party का तो जब भी कोई political party opposition में होते हैं और अगर आप उनको तब सुनते हैं तो आपको सुनके ऐसा लगता है कि अगर वो political party सत्ता में आ गई तो शायद बहार आ जाएगा और ये जो phenomenon है ये almost दुनिया के सभी democratic structure में आपको देखने को मिलेगा क्यूंकि Justin Trudeau को तुफानी करना था तो इसी तुफानी के चकर में आज के date में ये भारत के साथ अपने foreign policy को इतना ज़ादा खराब कर चुके हैं कि possibly हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि जब तक Justin Trudeau Canada के politics से बाहर नहीं होंगे तब तक बहुत हद तक भारत और Canada का जो relation है वो ऐसे ही खराब रहेगा Justin Trudeau जिस political party को बिलॉंग करते हैं इसका नाम है liberal party और जो इनको party support करती है वो है NDP यानि कि new democratic party new democratic party को जो rule करता है उसका नाम है जगमीत सिंग जगमीत सिंग वही आत्मी है जो बढ़ चड़कर anti-India movement में वो participate करता है तो यहाँ पे शायद सवाल दिमाग में ये आ सकता है कि आखिर में NDP का support liberal party को क्यों चाहिए तो Canada का जो political structure है उसके हिसाब से अगर आपको सरकार में रहना है तो आपके पास कम से कम 170 seats खुनी चाहिए वहाँ के parliament में तो इनकी जो political party है liberal party इनके पास है total 157 seats और जगमीत सिंग की जो political party है यानि की NDP इनके पास है 25 seat अगर आप इन दोनों number को अगर आप calculate करेंगे तो successfully 170 seat से वो cross कर जाता है तो ये भी सबसे बड़ा वज़ा है कि क्यों Justin Trudeau को बढ़ चड़ कर उन सभी activities में participate होना पड़ता है जो किसी भी तरीके से भारत के खिलाफ हो हलाकि यहाँ पर Justin Trudeau का भी एक common sense होना चाहिए कि वो किसी भी तरीके से सत्ता में बने रहने के लिए भारत जैसे developing nation को नराज नहीं कर सकता है और साथ में Canada जिस तरीके से हरदीब सिंग निजर के assassination के मामले को handle करता है जहाँ पर वो back to back government of India के उपर allegations लगाता है जहाँ पर उनका कहना था कि हरदीब सिंग निजर के assassination में government of India का हाथ है इनी सब कारणों से भारत और Canada के बीच में संबंद इतने खराब हो जाते हैं कि हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि ये संबंद अपने rock bottom पे पहुँच गया जैसा कि हमें मालूम है कि भारत और Canada दोनों ही अपने ambassadors को और साथ में जितने भी जो इनके staffs वगेरा थें उन सभी को recall कर लिये इनका नाम है संजय वर्मा और इनके उपर भी हरदीब सिंग निजर के assassination को लेके इनको भी suspect बनाया गया था इनी सब को देखते हुए government of India ये फैसला करते हैं कि अगर किसी भी देश में भारत के ambassadors safe नहीं है तो भारत ये फैसला करे है कि वो अपने ambassadors को वहाँ से वापस बुला ले एक recent TV interview में संजय सर कहते हैं कि जिस तरीके से Canada का भारत के खिलाफ एक criminal behavior है ये कहीं से भी acceptable नहीं है आप करेगा तो क्या ये आने वाले जो election है उसमें इसका impact नहीं पड़ेगा तो जिसको लेके संजय सर बहुत ये अच्छे तरीके से समझाते हैं कि Canada में बहुत सारे हिंदूज है और सिख हैं जो complete तरीके से खालिस्तानी इसको oppose करते हैं लेकिन इनका जो numbers है वो अलग- ये अलग-अलग divisions में हैं तो कहने का मतलब है कि भले अगर आप on papers देखेंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि Canada में 10% या 20% हिंदूज रहते हैं लेकिन उनका जो vote है वो एक ही area में concentrated नहीं है वो बटा हुआ है तो कहने का मतलब है कि वो जो numbers है वो इतना जादा बटा ह हुआ है कि उसका जो impact है वो voting pattern पे बहुत ही minimum पड़ता हुआ दिख रहा और उसके बाद संजय सर ये भी कहते हैं कि जो चुना हो रहे हैं वो Canada का खुद का एक अपना domestic politics है जिसके बारे में हमें comment नहीं करना चाहिए तो ये होता है एक responsible ambassador या diplomat जो किसी भी तरीके से अपने लेते हैं वहीं पे अगर हम बात करें Canada के बारे में और साथ में Justin Trudeau के बारे में तो बीते कुछ सालों में इनकी जो popularity है वो drastically गिरी है तो बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि Justin Trudeau आज के date में एक complete तरीके से panic वाले situation में है जहां पे इनको कुछ भी समझ में नहीं आरा कि इनको क् कैसे करना चाहिए और साथ में जो इनके opposition parties हैं वो बढ़ चड़कर इनके ऊपर attack कर रहे हैं तो यहां से भी as an Indian हमारे लिए देखना काफे interesting होगा कि अगले साल Canada के election में कौन जीता है और जो ultimatum दिया गया है इनके ही members of parliament के द्वारा उसको किस तरीके से यह response करते हैं I hope that you like the video अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा मैं चाहूंगा कि आप मुझे email करके बताएं see you in the next video have a wonderful day thank you take care good bye